दोस्तों, मेरा नाम जगदीश कुमार पूनिया है। मैं दो हज़ार सात RAS की परीक्षा में अपीयर हुआ। दो हज़ार नौ में मेरा RPS पद पर चयन हुआ। मेरी जो पहली प्राथमिकता थी वो RPSC थी। डिप्टी एसपी पद पर मैं जाना चाहता था। मेरी फोर्टी थर्ड रैंक थी। ओबीसी में मेरी पांचवी रैंक थी। उसके बाद भी मैंने RAS की परीक्षा जो थी वो क्योंकि इसी दौरान हो चुकी थी तो दे मेंस दे दी थी, लेकिन साक्षात्कार नहीं दिया क्योंकि मुझे मेरी जो मनपसंद जो चीज़ थी RPS वो मिल चुकी थी। दोस्तों, RAS जो है बनने का जो सफ़र है वो कईयों के लिए हो सकता आसान हो, कईयों के लिए कठिन भी होता है। जो ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो विद्यार्थी है उनके लिए थोड़ा ज़्यादा कठिन होता है, और पहले तो और कठिन था। RAS की तैयारी करना भी एक अपने आप में हरक्यूलिस टास्क था, कोई बड़ा बहुत बड़ा काम था। तो उस समय कई लोग आपके खिलाफ भी होते थे, कईयों को पसंद भी नहीं आता था। सारी चीज़ें आपको सोचनी पड़ती थी, करनी पड़ती थी। फिर उस विकट परिस्थितियों में आपको अपना मानसिक संतुलन बनाए हुए तैयारी करनी पड़ती थी। तो मैंने भी वो दौर देखे हैं। आप में से भी कई लोग ऐसा ही दौर से गुजर रहे होंगे, देख रहे होंगे। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। अभी जैसे कोरोना जैसी बीमारी में भी हम लोग आशावान है और इस आशा के साथ है कि आगे आने वाला समय अच्छा होगा। तो वो तो कोई बड़ी समस्या ही नहीं है, वो तो आपकी व्यक्तिगत समस्या है जिनको आप जिनसे निपट सकते हो और उनसे बाहर निकल सकते हो। तो इन चीज़ों से घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत बढ़िया कर सकते हो। जुड़े रहिए आप लोग हम लोगों से, तो आप लोगों को कहीं कमी आने नहीं देंगे। बिल्कुल यूट्यूब पे निःशुल्क मार्गदर्शन आप लोगों को दिया जा रहा है इस प्लेटफॉर्म पर भी, और मैंने भी यूट्यूब पे जय पुनिया के नाम से चैनल शुरू कर रखा है जिसमें आप लोगों को निःशुल्क RAS और IAS की परीक्षा के लिए मार्गदर्शन दिया जाता है। तो आप लोग वहां पर भी जुड़ सकते हैं। रही बात दोस्तों दूसरी तैयारी की, मेहनत की, तो कई बार अक्सर विद्यार्थी पूछते हैं कि सर कितने घंटे पढ़ते हैं या कितने घंटे पढ़ना ज़रूरी है। तो पढ़ाई का कोई घंटा या समय नहीं होता, जब मन हो पढ़ते रहो बस। जब आप IAS RAS की तैयारी करते हो तो जब मन आए पढ़ते रहो। सिलेबस में जो चीज़ है वो पढ़ते रहो, और उसके लिए सबसे पहले आपको सिलेबस पता होना चाहिए। बिल्कुल एक एक शब्द को आपको ध्यान होना चाहिए, फालतू की चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है। लेकिन जब आप IAS और RAS की तैयारी करते हो तो सिलेबस की प्रत्येक टॉपिक का आपको बहुत अच्छे से डिटेल से ज्ञान होना चाहिए। उसके बारे में जो तथ्यात्मक चीज़ें हैं वो भी, और जो कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं वो भी आपको बिल्कुल अच्छे से पता होनी चाहिए। तो फैक्ट्स कॉन्सेप्ट दोनों मिलकर आप प्रीलिम्स और मेंस को क्लियर करते हो। साक्षात्कार में भी आप कॉन्फिडेंट रहते हो और आपका साक्षात्कार अच्छा होता है।
तो मेरा यहाँ पे आप लोगों को संबोधन करने का यही मकसद है कि आप लोग बिल्कुल बेफिक्र होके तैयारी कीजिए, जैसा बताया जा रहा है उसके अकॉर्डिंग चलिए, तो आप लोगों को कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्रीलिम्स परीक्षा होगी, फिर आपके मेंस होगी, मेंस में आंसर राइटिंग वगैरह इन पर बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे, टेस्ट पेपर वगैरह भी आयोजित करवाएंगे, तो आपको डरने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस आत्मविश्वास पूरा रखो और आगे बढ़ो, आपको कोई कमी नहीं आने देंगे। धन्यवाद। जय हिंद।